हेलो, Rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आपका सब्ज़ी बनाने का मन नहीं है या फिर सब्ज़ी बनाने का टाइम नहीं है तो आप ये मज़ेदार सा raita सिर्फ दो मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं और ये बहुत ही मज़ेदार सा बन के तैयार होता है। इसे बनाना बहुत आसान है। आपने अगर एक बार इस तरह से रायते को बना लिया तो आप हर बार इसी तरह से raita बना के तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दही लिया, मैंने घर का बना हुआ दही लिया और दही ज़्यादा खट्टा नहीं है। दही को मैं अच्छे से पहले फेंट लेना है। मैंने यहाँ पे दही में पानी ऐड नहीं किया। अगर आपको थोड़ा पतला raita चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए। उसके बाद हमें इसे विस्कर से अच्छे से फेंट लेना है जब तक ये स्मूथ नहीं हो जाता। और ये देखिए दही अच्छे से तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें बाकी के मसाले ऐड कर देते हैं। मैंने यहाँ पे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड किया। आप अपने तीखे के हिसाब से कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पे हरी मिर्च ऐड नहीं किया। आप चाहे तो दो हरी मिर्च भी काट के डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम इसमें भुना हुआ जीरा डाल देंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पे सफ़ेद नमक डाला और थोड़ा सा काला नमक। आप चाहे तो पूरी तरह से सफ़ेद नमक डाल सकते हैं या फिर पूरी तरह से काला नमक भी डाल सकते हैं। काला नमक से इस रायते में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो अगर आपके पास है तो आप इसमें काला नमक ज़रूर ऐड कीजिए। उसके बाद सभी मसालों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए दही की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा पतला कर सकते हैं, लेकिन ये खाने में इसी तरह से अच्छा लगता है। और अब हम इसमें थोड़ा सा सूखा हुआ पुदीना क्रश करके डाल देंगे। अगर आप इसमें सूखा हुआ पुदीना क्रश करके डालेंगे तो इससे रायते का स्वाद कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये देखिए मैंने पुदीने को अच्छे से मसल के डाल दिया और इसमें जो धागे वगैरह रह जाते हैं उसे हमें साइड में कर लेना है। ये देखिए थोड़े से धागे बच गए तो इनको मैंने हटा लिया। पुदीना डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बूंदी। मैंने यहाँ पे होममेड बूंदी ली है। वैसे तो हमें रेडीमेड भी बूंदी मिल जाती है। अगर आप होममेड बूंदी की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। बूंदी मैंने इसमें डाल दी है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप बूंदी की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। बच्चों को बूंदी वाला raita बहुत पसंद होता है, इसलिए मैंने थोड़ी सी बूंदी ज़्यादा ऐड की है। आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपका रोटी खाने का मन हो उससे कम से कम पाँच से सात मिनट पहले ये raita बना के रखिए, तभी ये बूंदी सॉफ्ट होगी और उसके बाद ये raita बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो बूंदी डालने के बाद हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और उसके बाद हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालने के बाद मिक्स कर लेंगे और लीजिए तैयार है हमारा मज़ेदार सा raita. उसके बाद हम इसे सर्व कर लेते हैं। आप इस रायते को पूरी, पराठे, रोटी किसी के साथ सर्व कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपके घर में कोई गेस्ट आ रहे हैं तब भी आप इसे साइड डिश के रूप में बना के उनको सर्व कर सकते हैं, उन्हें ये बहुत पसंद आएगा। तो गार्निश करने के लिए मैंने रायते को दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया और ऊपर से हम इसमें थोड़ी सी सूखी बूंदी ऐड कर देंगे।
उसके बाद हमें थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देना और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे। इससे कि raita दिखने में भी अच्छा लगेगा और ये जो गार्निश करते हैं ना उससे इसका स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। ऊपर से हम इसके ऊपर थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। लीजिए, तैयार है हमारा मज़ेदार सा बूंदी का रायता। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रायते की रेसिपी कैसी लगी। अगर आप कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो भी मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।
Bye bye guys.